देखिए स्टूडेंट, जो हमारा टॉपिक अभी COST SHEET का चल रहा है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बीकॉम सेकंड ईयर के बच्चों के लिए, सीए के स्टूडेंट्स के लिए वगैरह। तो COST SHEET में हम अभी तक बहुत कुछ डिस्कस कर चुके हैं। COST SHEET में फॉर्मेट डिस्कस हो गया, सवाल हो गया, क्लोजिंग स्टॉक की CALCULATION हो गई और टाइप्स हो गए, राइट। अभी जो एक इम्पोर्टेंट सेगमेंट है कि एक साहब आपके पास सवाल मौजूद है और उसमें कुछ मिसिंग इन्फॉर्मेशन है जिसे आपको कैलकुलेट करना सीखना है। तो क्या हमें उसके लिए वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा या फिर बिना वर्किंग नोट के सवाल हो जाएगा? क्वेश्चन में दी हुई इन्फॉर्मेशन को क्या हम जो दी हुई सीक्वेंस है उसी सीक्वेंस से यूज़ करेंगे और हमारा काम चल जाएगा? ये सब बातें हमें सीखनी है ढंग से। एक सवाल इन सब ज़रूरतों को पूरा करता हुआ बोर्ड पे लिखा हुआ है, ध्यान से आप लोग देखिए। डायरेक्ट सवाल पे चलते हैं। क्या हमारा सवाल कह रहा है? You are required to find out the value of material consumed. This is a practical problem और ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। You are required to find out the value of material consumed. एक तो ये चीज़ हमें स्टूडेंट्स कैलकुलेट करना है, ठीक है, और also prepare the COST SHEET, appropriate form में COST SHEET बनानी है। इंफॉर्मेशन हमारे पास फर्स्ट वीक की दे रखी है जिसमें प्रोडक्शन के बारे में जानकारी है हमारे पास और सेल के बारे में जानकारी है हमारे पास। एक छोटी फर्म है जहाँ पे प्रोडक्शन होता है, क्लियर। प्रोडक्शन हमारा हंड्रेड यूनिट्स का है। कितनी यूनिट्स का है? हंड्रेड यूनिट्स का है। तो मैं सीधे यहाँ पर लिखता हूँ इसके सॉल्यूशन के लिए कि साहब ये हम COST SHEET बनाने वाले हैं और COST SHEET में हमारा जो आउटपुट होता है ना उसको हम यहाँ लिखते हैं। हंड्रेड यूनिट्स उन्होंने बताया, हमने लिख दिया। अब आगे की जानकारी क्वेश्चन में से पिक करके सॉल्यूशन में यूज़ करनी है। क्या आगे दिया है? बेची हमने अस्सी यूनिट। जैसे हमें मालूम पड़ा कि हमने अस्सी यूनिट्स बेची हैं तो ये अंडरस्टूड है कि हंड्रेड यूनिट अगर हमने बनाई है और अस्सी बेची हैं, हंड्रेड यूनिट बनाई है और हमने अस्सी बेची हैं, तो मतलब बीस का क्लोजिंग स्टॉक है। एक बार सवाल यहाँ से पूरा पढ़ लेता हूँ, फिर उसके बाद सोल्व करके बताऊंगा। सेलिंग प्राइस कितने में बेची है? इक्कीस सौ रुपये दे रखा है। प्रॉफिट हमारा सेल्स पर दे रखा है बीस परसेंट है, राइट। जो सेल करने के खर्चे हैं वो हमारा पर यूनिट दे रखा है एक रुपया।
वो कितनी यूनिट पे लगेगा? जितनी यूनिट हमने सेल की हुई है। सेल हमने कितनी यूनिट की हुई है? 80। कितनी यूनिट की हुई है? 80। प्रोडक्शन की कॉस्ट दे रखी है टू थाउजेंड रुपीज़। प्रोडक्शन की कॉस्ट क्या होती है? प्रोडक्शन की कॉस्ट ऑफिस की कॉस्ट होती है। काय की कॉस्ट होती है? ऑफिस की कॉस्ट होती है। ठीक है जी, आगे देखते हैं। फिर इसके बाद मैन्युफैक्चरिंग ऑफ वर्क्स कॉस्ट, मतलब जो फैक्ट्री की कॉस्ट है वो ऑफिस की कॉस्ट का अस्सी परसेंट है या कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का अस्सी परसेंट है, ऐसे रिलेशन दे रखा है। मैन्युफैक्चरिंग ओवरहेड्स ऑफिस के खर्चों के वन फिफ्टी परसेंट है, ऐसा सवाल में हमें दे रखा है। डायरेक्ट मटेरियल ट्वेंटी फाइव परसेंट है डायरेक्ट वेजेस का, राइट, ये दे रखा है। मतलब अभी तक जितने भी सवाल आपने करे उसमें हमारे पास इंफॉर्मेशन पूरी दे रखी होती थी कि साहब ये ये जानकारी आप COST SHEET बनाइए, स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट बनाइए, लेकिन ये इस सवाल में आपको रिलेशन बता रखा है कि इस एक्सपेंस का इतना रिलेशन उसके साथ है, इस एक्सपेंस का उतना रिलेशन उसके साथ है, और जानकारी मिसिंग है जो आपको कैलकुलेट करना सीखनी है। तो कैसे हम सवाल को करेंगे, हमेशा याद रखना कि जो सवाल की सीक्वेंस होती है वही हमारे सॉल्यूशन की सीक्वेंस होती है, घबराना बिल्कुल नहीं है। देखो मटेरियल कंज्यूम्ड हमें फाइंड करना है, तो हम जानते हैं कि सबसे पहली जो चीज़ होती है रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड होती है। Raw material consumed, this is what we have to calculate. फिर उसके बाद उसमें डायरेक्ट वेजेस हम जोड़ते हैं, राइट, डायरेक्ट वेजेस हम जोड़ते हैं तो क्या आती है, डायरेक्ट वेजेस हम जोड़ते हैं तो हमारी आ जाती है प्राइम कॉस्ट। फिर देखिए स्टूडेंट, हम जानते हैं कि जो फैक्ट्री के खर्चे हैं हम जोड़ते हैं, ठीक है, तो हमारा क्या आ जाता है, फैक्ट्री की कॉस्ट आ जाती है। फिर इसके बाद हम इसमें ऑफिस के खर्चे जोड़ते हैं, ऑफिस के खर्चे हम जोड़ते हैं तो हमारी ऑफिस की कॉस्ट आ जाती है। थर्ड नंबर है फैक्ट्री कॉस्ट का, जिसका दूसरा नाम वर्क्स कॉस्ट भी है। फोर्थ नंबर है ऑफिस कॉस्ट का, जिसका दूसरा नाम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी है। फिर इसके बाद बारी आती है जो ऑफिस कॉस्ट कितनी निकली, कितनी यूनिट्स की निकलेगी जो आपने बनाई है, हंड्रेड यूनिट्स, क्लियर। फिर उसके बाद हंड्रेड यूनिट की कॉस्ट निकलेगी, जिसमें से आप लेस करोगे क्लोजिंग स्टॉक, वो कितनी यूनिट का लेस करोगे आप, ट्वेंटी यूनिट्स का, क्योंकि अस्सी बेची है आपने, तो आपका क्या आएगा वो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। इसमें आप सेलिंग एक्सपेंसेस जोड़ोगे, ये पांचवा पॉइंट है, इसमें आप सेलिंग एक्सपेंसेस जोड़ोगे तो आपकी आएगी cost of sales, cost of सेल्स। फिर इसके बाद कॉस्ट ऑफ सेल्स में आप प्रॉफिट जोड़ते हो तो आपकी क्या आती है, सेल्स आती है। ये पॉइंट नंबर सिक्स है, ये पॉइंट नंबर सेवन है। Let's see from the question what do we have. From the beginning of the question उसने कहा कि आप रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड की वैल्यू निकालो, प्रिपेयर करो COST SHEET अप्रोप्रिएट फॉर्मेट में। ये इन्फॉर्मेशन आपके पास पहले हफ्ते की जो प्रोडक्शन किया नई फर्म ने, टोटल प्रोडक्शन किया हंड्रेड यूनिट का, बेचा अस्सी यूनिट, बीस का क्लोजिंग स्टॉक, आपका सेलिंग प्राइस इक्कीस सौ रुपये लिख देता हूँ मैं। जो अस्सी यूनिट बेची है उसका सेलिंग प्राइस है इक्कीस सौ रुपये। उन्होंने कहा जो प्रॉफिट है बीस परसेंट है सेल पे, प्रॉफिट है वो बीस परसेंट है सेल्स पे, तो सेल मेरी इक्कीस सौ रुपये है, इस पे twenty percent on sale, twenty one hundred का ट्वेंटी परसेंट हो गया फोर ट्वेंटी। क्लियर, यहाँ तक हम पहुँच गए। तो सेल में से आप प्रॉफिट लेस करोगे तो कितनी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आएगी, कॉस्ट ऑफ सेल्स आएगी One six eight zero, right, one six eight zero.
उन्नीस सौ अस्सी।
आगे देखते हैं सवाल में, selling expense one rupees per unit है, selling expense at the rate rupees one per unit, कितनी यूनिट बेची है आपने, अस्सी। तो अस्सी यूनिट आपने बेची हैं तो एक रुपया एक यूनिट के सेलिंग प्राइस का है, राइट। तो अस्सी यूनिट को बेचने का कितना होगा स्टूडेंट्स, एट्टी रुपीज़ ही होगा। Clear? You can see that what we are doing, we just sketched the complete format and then put the given sequence information of the question. सवाल में दी हुई जानकारी को बस फीड कर रहे हैं, जैसे दिए बस करते चले जा रहे हैं, ऊपर तक जा रहे हैं, कोई वर्किंग नोट हम यूज़ नहीं कर रहे हैं। ऐसे ही आप कर सकते हो, कोई समस्या नहीं है। तो उन्होंने कहा कि selling expense one rupees per unit है, तो सेलिंग एक्सपेंस जितनी यूनिट सेल की होती है उस पर लगता है, तो एट्टी यूनिट सेल की है, वन रुपीज़ से मल्टीप्लाई करोगे एट्टी रुपीज़ आएगा। मल्टीप्लाई करने के लिए कैलकुलेटर यूज़ कर लेना, कभी कभी एट्टी का वन में मल्टीप्लाई करके एट्टी वन हो जाता है, टू हंड्रेड हो जाता है, फाइव हंड्रेड हो जाता है, फालतू की बातें हो जाती हैं, ठीक है। तो कैलकुलेटर यूज़ कर लो, कोई बात नहीं है। तो देखिए in this cost of sales आपके पास है, सेलिंग एक्सपेंस आपके पास है। आप कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में सेलिंग एक्सपेंस जोड़ते थे तब कॉस्ट ऑफ सेल्स आता था, ठीक है ना। तो मेरे को अगर कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड पे पहुँचना है तो मैं इसमें से इसे लेस कर दूँगा तो पहुँच जाऊँगा, ठीक है। वन सिक्स डबल जीरो, ये कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड आ गई मेरी। अब मैं आगे चलता हूँ सवाल में, क्या दे रखा है और उन्होंने हमें क्या और दे रखा है। उन्होंने हमसे कहा कि सेलिंग एक्सपेंस एक रुपये पर यूनिट है। फिर उन्होंने हमसे कहा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन दो हज़ार रुपये का है। तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का दूसरा नाम क्या होता है, ऑफिस कॉस्ट होता है।
इसको हम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी कहते हैं, ठीक है जी। तो उन्होंने कितने रुपए दे रखी है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन? दो हज़ार रुपये दे रखी है, ठीक है। तो आपको मालूम होगा कि मैंने आपको स्टार्टिंग से सिखा रखा है कि जो क्लोजिंग स्टॉक है वो per unit cost of production के हिसाब से कैलकुलेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपने हंड्रेड यूनिट बनाई है, टू थाउजेंड रुपीज़ उसकी कॉस्ट आई है, तो पर यूनिट कॉस्ट कितनी हो गई? ट्वेंटी। क्लियर? कितनी हो गई? ट्वेंटी। और क्लोजिंग स्टॉक कितनी यूनिट का है? Twenty. Per unit cost of production के हिसाब से हमारा क्लोजिंग स्टॉक कैलकुलेट होता है। एक यूनिट का बीस रुपये, बीस यूनिट का बीस में बीस में मल्टीप्लाई कर दूं, चार सौ रुपये। देखो, सुनो, समझो, ये बात यहाँ से भी वेरीफाई हो रही है कि मेरे पास ऑफिस कॉस्ट है और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है, तो इन दोनों का डिफरेंस भी चार सौ ही होगा। लॉजिकली वेरीफाई होती हैं ये चीज़ें, राइट। मेरे को मालूम है कि जो क्लोजिंग स्टॉक है per unit cost of production के हिसाब से कैलकुलेट होता है। पर यूनिट कॉस्ट मेरी बीस रुपये थी, मैंने बीस में मल्टीप्लाई किया, चार सौ आया। मेरा कॉस्ट ऑफिस कॉस्ट और कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दे रखा था। मैं ऑफिस कॉस्ट में से क्लोजिंग स्टॉक घटाता हूँ तो सोलह सौ आता है। तो इसका मतलब इन दोनों का डिफरेंस मेरा क्लोजिंग स्टॉक होना चाहिए चार सौ रुपये। वेरीफाइड। अच्छा, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड भी तुम्हारी पर यूनिट बीस रुपये ही आ रही है। इसमें आपका जो है सेलिंग एक्सपेंस एक रुपये अगर हम जोड़ देते हैं तो इक्कीस रुपये का हमारा ये हो गया कॉस्ट ऑफ सेल्स अस्सी यूनिट का, ठीक है। अगर इसको आप इससे डिवाइड करोगे तो ट्वेंटी वन ही आएगा। क्लियर? इसमें आप प्रॉफिट जोड़ोगे पर यूनिट का, तो फोर ट्वेंटी जो प्रॉफिट है कितनी यूनिट्स का है? एट्टी का है। तो पर यूनिट कितना हुआ? फोर ट्वेंटी को एट्टी से डिवाइड करूंगा तो
Five point two five.
Five point two five. अब मैं इसमें प्रॉफिट जोड़ दूं कॉस्ट ऑफ सेल्स में तो क्या आ जाएगा? Twenty six point two five. ये क्या चीज़ है? सेल्स है, ठीक। अब मैं सवाल में वापस लौटता हूं क्योंकि यहाँ तक की जो जानकारी मैंने ली सवाल से वो मैंने यूज़ कर ली पूरी, कुछ नहीं बचा आगे यूज़ करने को। अब देखो आगे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हो गया। मैन्युफैक्चरिंग के जो खर्चे हैं वो फैक्ट्री कॉस्ट का अस्सी परसेंट है। दोबारा सुनो, manufacturing of works cost eighty percent है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का। क्लियर? जो फैक्ट्री कॉस्ट है वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का अस्सी परसेंट है। तो फैक्ट्री कॉस्ट तो ये है, फैक्ट्री के एक्सपेंस की बात नहीं कर रहा है वो, फैक्ट्री कॉस्ट कह रहा है। फैक्ट्री ऑन कॉस्ट कहता तो वो हम ये वाली लेते। वो कह रहा है फैक्ट्री की जो कॉस्ट है, वर्क्स की जो कॉस्ट है, वो ऑफिस कॉस्ट, ऑफिस का या कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का एट्टी परसेंट है। <clears throat> तो ऑफिस कॉस्ट का एट्टी परसेंट है। ऑफिस कॉस्ट कितनी है? टू थाउजेंड, उसका एट्टी परसेंट कितना हो गया? One six zero zero.
Clear? 1600। अभी मेरे पास ऑफिस कॉस्ट है और फैक्ट्री कॉस्ट है, इन दोनों का डिफरेंस क्या होता है? ऑफिस के खर्चे, ऑफिस के खर्चे जोड़ता हूँ मैं फैक्ट्री के खर्चों में तो ऑफिस कॉस्ट आती है। तो आपका इसमें कितना हो गया स्टूडेंट्स? चार सौ रुपये। अब आगे चलते हैं सवाल में। उन्होंने हमसे क्या कहा, मैन्युफैक्चरिंग के जो खर्चे हैं, मैन्युफैक्चरिंग के जो ओवरहेड हैं, वो आपका जो है ऑफिस ओवरहेड का 150% है। वन मैन्युफैक्चरिंग के खर्चे मतलब वर्क्स ओवरहेड, वो ऑफिस के ओवरहेड का 160% है, तो 150% है सॉरी। तो ये है हमारे 150% ऑफ ऑफिस ओवरहेड। तो ऑफिस ओवरहेड मेरे पास कितने हैं? 400 है, उसका 150% में कैलकुलेट करूं कितना आ जाएगा? 600। तो मैं फैक्ट्री कॉस्ट में से और फैक्ट्री के खर्चे लेस करूंगा तो प्राइम कॉस्ट पे पहुंच जाऊंगा 1000। क्लियर? अब आगे देखता हूं मैं सवाल को क्या है। उन्होंने हमसे कहा डायरेक्ट मटेरियल 25% है डायरेक्ट वेजेस का, डायरेक्ट मटेरियल 25% है डायरेक्ट वेजेस का। मैं लिख देता हूं इस चीज़ को कहीं पर कि डायरेक्ट मटेरियल 25% है डायरेक्ट वेजेस का। तो मेरे पास, अ, दे क्या रखा है मेरे पास, मैं दोबारा पढ़ लेता हूँ। सवाल में लिखा है डायरेक्ट मटेरियल 25% है डायरेक्ट वेजेस का। ये सवाल में उल्टा लिखा हुआ है, अच्छा सवाल में यही लिखा हुआ है, ध्यान से देखो। डायरेक्ट मटेरियल 25% है डायरेक्ट वेजेस का, ठीक है। तो यहाँ पर जो मेरा रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड है, क्लियर, वो क्या होता है, सॉरी प्राइम कॉस्ट क्या होता है, प्राइम कॉस्ट क्या होती है, प्राइम कॉस्ट होती है raw material consumed plus direct wages. तो मैं डायरेक्ट वेजेस को अगर एक्स मान लूँ और, अ, जो डायरेक्ट मटेरियल का दूसरा नाम है रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड, तो रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड क्या हो जाएगा, एक्स का 25%। क्लियर। उन्होंने कहा कि डायरेक्ट मटेरियल डायरेक्ट वेजेस का 25% है, डायरेक्ट मटेरियल का दूसरा नाम है raw material consumed, raw material consumed में डायरेक्ट वेजेस जोड़ते हैं तो प्राइम कॉस्ट आती है। मैंने डायरेक्ट वेजेस का 25% है तो डायरेक्ट वेजेस को एक्स मान लिया, ठीक है, इसका 25% मेरा डायरेक्ट मटेरियल है, तो प्राइम कॉस्ट मैंने ऊपर कैलकुलेट की हुई है, कितनी है, 1000 रुपीज़ की है। अभी देखिए इसको मैं कह सकता हूँ ये 0.25x है और ये 1x है, इक्वल्स टू 1000। ये 1x और point two five x, one point two five x हो गया equals to 1000। X equals to 1000 के अपॉन करो 1.25 का कितना आ गया, एट हंड्रेड रुपीज़ तो एट हंड्रेड रुपीज़ की मेरी डायरेक्ट वेजेस आ गई, क्योंकि मैंने एक्स किसे माना था? डायरेक्ट वेजेस को। और रॉ मटेरियल मेरा कितना है? डायरेक्ट वेजेस का ट्वेंटी फाइव परसेंट है। तो इस एट हंड्रेड का ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना हुआ? हाँ? टू हंड्रेड रुपीज़ का रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड हो गया।
सर प्राइम कॉस्ट में डायरेक्ट वेजेस माइनस।
अभी आगे आपका जो है कैसे करोगे आप? हंड्रेड को इसको टू हंड्रेड से डिवाइड करो। टू हंड्रेड को हंड्रेड से दो रुपये एट हंड्रेड को हंड्रेड से एट रुपये तो टेन सिक्स हंड्रेड को हंड्रेड से सिक्स तो ये सिक्सटीन और इसमें फिर ये फोर रुपीज़ ऐड हो जाएगा तो ट्वेंटी। आप कुछ बोल रहे थे? एनी क्वेश्चन
सर वो raw material consume sir prime cost में से डायरेक्ट वेजेस माइनस हो जाएगा फिर भी आ जाएगा सर।
हाँ बिल्कुल आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। आप इसे माइनस करके भी निकाल सकते हैं कि क्योंकि हम डायरेक्ट वेजेस निकाल चुके थे तो प्राइम कॉस्ट में से ये घटा देंगे तो भी रॉ मटेरियल कंज्यूम्ड आ जाएगा। प्रपोर्शन सेटिस्फाई होना चाहिए दोनों तरफ़ से, इक्वेशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, ठीक है? तो well practice you have to do do as much as you can do at as much as many times, do it effectively. Thank you. Next हमारा टॉपिक कोटेशन से रिलेटेड होगा, कोटेशन प्राइस की CALCULATION.